Superstar SHAH RUKH KHAN और hrithik roshan की फिल्में Raees और Kaabil एक साथ 25 जनवरी को सिनेमाघरों में रिलीज हो गई है। दोनों फिल्मों ने साल 2017 की शुरुआत में ही बॉक्स ऑफिस को शानदार शुरुआत दी है। दोनों फिल्मों का पहला 3 दिन का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन आ गया है, जहां Raees ने पहले 3 दिन में 59.83 करोड़ की कमाई की है, वहीं Kaabil ने 38.87 करोड़ की कमाई कर कर खुद को बड़े पर्दे पर बरकरार रखा है। इन दोनों फिल्मों में से जिस फिल्म को देखना टीम India के विस्फोटक बल्लेबाज Virender Sehwag ने चुना है, वो है hrithik roshan की Kaabil. वीरू ने अपने सोशल मीडिया का सहारा लेते हुए खुद के साथ अपनी पत्नी की सिनेमा घर की एक तस्वीर को शेयर करते हुए लिखा,
Kaabil देखते हुए hrithik roshan के शानदार अभिनय के साथ खूबसूरत फिल्म।
आपको बता दें कि hrithik की फिल्म Kaabil को बॉक्स ऑफिस पर फैंस और क्रिटिक्स की भी अच्छी प्रतिक्रियाएं मिल रही हैं। हालांकि Kaabil को शाहरुख की Raees से अच्छी खासी टक्कर मिल रही है।